मनिपूर के अंदरूनी इलाकों में आज भी अभी भी लगातार फाइरिंग जारी है यानि कि एक और कुकी मिलिटन्स है और यह जो आवाज आपको सुनाई दे रही है यह जो आवाज सुनाई दे रही है यह गोलियों की आवाज है जो एक और यहां पर मनिपूर सरकार की फो लेकिन तीन महीने से उपर का समय हो चुका है और कई लोग अभी ऐसे हैं जो लगातार अपना गर छोड़ छोड़ के जा रहे हैं यहां से और यह अभी ताजा स्थिती है यानि कि 24 घंटे में यहां पर जो दुकाने थी जो मकान थे उन्हें जला दिया गया है इस इलाके में भी बहुत सारी ऐसी जगह हैं जिनें खाली कर दिया गया है क्योंकि सुबह से लेके शाम तक कब यहां पर फाइरिंग शुरू हो जाएगी यह नहीं पता लगता है शाम के समय जो लोग सामने रहते हैं वहां पर पुलिस की तैनाती है और साफ कह दिया गया है कि जितना लो उन्हें बंद कराया जा रहा है दो पहर से लेके शाम तक लगभग यही आलम रहता है जितनी भी दुकाने और यह जो गोलियों की आवाज आपको सुनाई दे रही है यह दोनों समुदाय के बीच में हो रही इस समय फाइरिंग है यह जो लोग है अंदर से बाहर आ रहे हैं इनी सारी दुकानों को तोड़ा गया है यह विश्नुपूर का क्वाक्ता इलाका है जहां पर अलग-अलग समुदाय के लोग रहते हैं और यह यह आवास सुनिया यह यहां पर खड़ा रहना भी सुरक्षित नहीं है क्योंकि इसके चारों और इस पूरे रिहाइशी इलाक इस रास्ते में पूलीस भूत की तो तैनाती है लेकिन पूलीस के साथ यह लगातार अनाउंस्मेंट किये जा रही है बताने के लिए कि यहां रहना सुरक्षित नहीं है कैमरा परसन सुरज पांडे के साथ मनोग्या लोईवाल